दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्त MANOJ MISHRA, एक फिलोसोफर और एस्ट्रोलॉजर। मैं आप सभी लोगों का अपने YouTube channel ASTRO AAURA WORLD में हार्दिक स्वागत करता हूं और आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आप लोग अभी मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आज हम लोग चर्चा करेंगे Kanya lagna वालों का December 2024 का महीना गोचर के हिसाब से किस प्रकार की ऊर्जा लेकर आ रहे हैं। तो देखिए, अगर आप लोगों की जन्म कुंडली में यहाँ छह का अंक लिखा हुआ है तो ये Kanya lagna की कुंडली है। और आपको अगर ये जानना है कि जानिए Kanya lagna वाले लोग कैसे होते हैं तो मेरा वो वीडियो अवश्य देखिए कि Kanya lagna वाले लोग कैसे होते हैं। तो सबसे पहले December महीने में जिन जिन ग्रहों का परिवर्तन हो रहा है पहले उसकी चर्चा करते हैं। देखिए, सबसे पहला परिवर्तन है शुक्र का। शुक्र तीन तारीख को धनु राशि से निकलकर मकर राशि में आ जाएंगे और यही शुक्र सत्ताईस तारीख को कुंभ राशि में। बात करते हैं सूर्य की, जो इस समय वृश्चिक राशि में गोचर कर रहे हैं, लेकिन सत्रह तारीख को, सोलह December को ये धनु राशि में आए। बुध सत्रह तारीख को अपनी मार्गी पोजीशन में आ जाएंगे। इस समय बुध वक्री पोजीशन में चल रहे हैं। अगर बात करते हैं शनि की, तो ये वहीं के वहीं यानी कि कुंभ राशि में ही गोचर करते रहेंगे, शतभिषा नक्षत्र में गोचर कर रहे हैं। राहु की चर्चा करते हैं तो ये मीन राशि में गोचर कर रहे हैं। गोचर केतु की बात करते हैं तो ये कहाँ पर गोचर कर रहे हैं? कन्या राशि में गोचर करते हैं। अगर हम लोग मंगल की इस समय चर्चा करते हैं तो मंगल में एक परिवर्तन देखने को है कि वो आठ तारीख को, आठ December को ये वक्री पोजीशन में आ रहे हैं। और अगर गुरुदेव बृहस्पति की चर्चा करते हैं तो पूरा महीना वृषभ राशि में चलते रहेंगे। देखिए, इन सारे ग्रहों का हमारे गोचर के हिसाब से जो Kanya lagna है उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो अगर मैं आपसे कहता हूं इस समय जो पोजीशन बनी है, सबसे पहले बात करेंगे किसकी, बुध की। तो देखिए, लग्नेश हमारे हैं बुध, कहाँ से संबंध बना रहे हैं? थर्ड हाउस से संबंध ये बना रहे हैं। तो इस समय कैसी पोजीशन चल रहे हैं? ये इस समय जो चल रहे हैं ये वक्री पोजीशन में सत्रह तारीख, सत्रह December से मार्गी पोजीशन को पकड़ेंगे। तो पहले तो आप ये समझिए कि आपका जो छोटी मोटी यात्रा है, मतलब घर से दूर रहकर अगर आप कोई भी काम इस समय कर रहे हैं, घर से दूर रहकर अगर कोई काम कर रहे हैं तो ये सारे काम आपको प्रॉफिट देने वाले हैं। सबसे पहली बात तो आप ये, अगर आप किसी चीज़ को ऑनलाइन लेकर जाना चाहते हो बहुत अच्छी बात है, लेकिन सत्रह तारीख के बाद अगर आप इन चीज़ों में, जैसे एक चीज़ हमने देखा कि हम कोई भी काम चलिए घर से दूर जाके कर रहे हैं, हमारा ऑफिस दूर है, जहाँ भी हम आ, मतलब वर्क करते हैं वो हमसे दूर है, जहाँ भी हम कोई भी काम कर रहे हैं, चाहे हम ऑनलाइन करें ऑफलाइन करें, सत्रह तारीख के बाद आपको एक अभूतपूर्व परिवर्तन दिखेगा। वो क्या दिखेगा कि जिन कामों को आप एक लंबे समय से करते चले आ रहे हो उसमें क्या होगा, आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस पैदा होगा कि हाँ अब मैं इस टारगेट को अचीव कर लूँगा। तो ये एक बहुत बड़ा परिवर्तन आपको देखने को मिलेगा सत्रह December के बाद। अगर मैं बात करता हूं आपसे सेकंड हाउस की, मालिक कौन है? शुक्र, और बैठे कहाँ पर है? इस समय फोर्थ हाउस में बैठे हैं, लेकिन उसके बाद ये शुक्र कहाँ चले जाएंगे? तीन December को ये आपके फिफ्थ हाउस में चले जाएंगे, मकर राशि में चले जाएंगे। फिर इनका सामना किससे हो रहा है? इनका सामना होता है हमारा मंगल से। तो देखिए दो चीजों को आप समझिए, आपके जीवन में इस समय जो मेजर परिवर्तन है वो क्या है? शुक्र की एनर्जी। अगर हम अपना ध्यान इस समय, मान लीजिए आप स्टूडेंट हैं, तो अपना ध्यान अगर सारा शुक्र की एनर्जी में लगाएंगे तो उससे क्या होगा कि आपका पढ़ाई पे फोकस एकदम कम हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर मंगल की जो दृष्टि शुक्र पर पड़ रही है, आपको आपके काम के प्रति सजग बनाएगी। देखिए मंगल इस समय थोड़ा नीच की राशि में चल रहे हैं, उनकी एनर्जी कैसी है? खराब है। इस समय अगर कोई भी आपसे बहस करता है, मतलब अपोजिट जेंडर, तो आप उससे लड़ने तक को तैयार हो जाओगे कि नहीं भाई इस समय आप मुझे काम करने दीजिए। मतलब इस तरीके की एनर्जी आपको अपने अंदर आती हुई दिखाई देगी और ये एक बहुत अच्छा डिसीजन होगा उन लोगों के लिए जो अच्छे किसी परीक्षा की तैयारी करें, उन बिजनेसमैनों के लिए भी जो कि अपने ध्यान को, मतलब अपना उनका जो ध्यान अगर शुक्र की तरफ जा रहा है तो आप यकीन मानिए जैसे ही आप फोकस अपनी एनर्जी के ऊपर करोगे आपको पैसा आना भी शुरू हो जाएगा। अब मैं आपसे बात करता हूं थर्ड हाउस की, जिसमें बैठे हैं बुध और सूर्य। देखिए बुध इस समय कैसे चल रहे हैं? वक्री पोजीशन में चल रहे हैं। सूर्य क्या है? सूर्य इस समय अपने मित्र की राशि में चल रहे हैं। तो यहाँ पर जब भी आप देखोगे तो इसे कहते हैं ना, मेहनत करते करते खुद को एकदम चमका के लोगों के समक्ष प्रस्तुत करना, ये चीज आपको देखने को मिल रही है। तो आपको इस समय अपना सारा ध्यान पढ़ाई में, अपने बिजनेस को आगे बढ़ाने में, किसी भी चीज़ की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो ये वो समय है कि इस समय आपको पूरा ध्यान अपने टारगेट पर लगाना है। बहुत सारे लोग अपने बिजनेस को ऑनलाइन लेके जाना चाहते हैं, नेम फेम प्राप्त करना चाहते हैं, तो ये जो समय है पंद्रह तारीख तक का, आपको पंद्रह December तक अपने टारगेट पे पूरी तरह के फोकस रखना है। फिर आपको सत्रह तारीख के बाद इसके रिजल्ट्स आने शुरू होंगे, जिससे आपका मन बहुत प्रफुल्लित भी होगा। अगर मैं बात करता हूं आपके फोर्थ हाउस की, इस समय आपको देखने को मिल रहे हैं यहाँ पर शुक्र, लेकिन उसके बाद ये परिवर्तन कर लेंगे। कहाँ चले जाएंगे? मकर राशि में चले जाएंगे। अगर कुछ लोग मतलब बहुत समय से अगर Kanya lagna वाले लोग ये सोच रहे हैं कि मुझे कोई गाड़ी खरीदनी है, तो तीन December से पहले पहले उनके लिए एक अच्छा समय आपको दिखाई देगा कि मुझे कोई ना कोई व्हीकल परचेज करना है। अगर मैं फिफ्थ हाउस के आपसे चर्चा करता हूँ, मालिक हैं शनि, बैठे कहाँ पर हैं? सिक्स हाउस में बैठे। देखिए जब भी फिफ्थ हाउस का स्वामी सिक्स हाउस में बैठता है तो जीवन में संघर्ष की मात्रा को बढ़ा देता है। और इस शनि पर मंगल की आठवीं दृष्टि भी पड़ रही है। तो मैंने आपसे सिर्फ एक ही बात कही है कि ये समय पूरी तरीके से खुद को चमकाने का समय, मतलब मेहनत करने का समय है। अगर आप मेहनत से जरा से भी चूकते हैं तो टारगेट भी आपका चूक जाएगा। तो ये चीज़ अच्छे से समझ लीजिए। शनि अगर सिक्स हाउस में आपसे मेहनत करने के लिए बोल रहे हैं तो शनि एक मेहनत करने वाला, एक मजदूर टाइप का ग्रह है। तो जब तक आप खुद को इस चीज़ के लिए तैयार नहीं करेंगे आप आगे नहीं बढ़ सकते। कोई भी अगर बिजनेसमैन इस समय ये सोच रहा है कि मेरे खाते में पैसा आता चला जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। अट्ठारह सत्रह December के बाद आपको ये दिखाई देगा कि जो भी मेहनत आपने की है उसका परिणाम आपको आना शुरू होगा। अगर हम लोग बात करते हैं आपके सेवेंथ हाउस की, बैठे हैं यहाँ पर राहु, और राहु किसके हिसाब से परिणाम देते हैं? गुरुदेव बृहस्पति की राशि में। तो गुरुदेव बृहस्पति बहुत ही शानदार जगह पर इस समय आपके बैठे हुए हैं, भाग्य के स्थान पर बैठे हैं। तो यहाँ पर राहु किसके अकॉर्डिंग फल देगा? बृहस्पति के। तो ये आपका एक अच्छा समय, मतलब स्पाउस के साथ एक अच्छा समय आपका व्यतीत भी होगा। अगर मैं बात करता हूँ आपके एट्थ हाउस की, मालिक है मंगल, बैठे कहाँ पर है? इलेवेंथ हाउस में बैठे हुए हैं। तो अगर मैं देखता हूँ इस कुंडली में थोड़ा सा मंगल का जो पार्ट होता है वो नेगेटिव पार्ट होता है, और ये इस समय लाभ स्थान पर आपके बैठे। दो तीन चीज़ों को आपको यहाँ जरूर समझना है। एक अच्छी रिसर्च या किसी आ, किसी गुरु के अंडर में, गुरु के अंडर में क्यों? क्योंकि फिफ्थ हाउस आपका मन करेगा इंट्राडे ट्रेडिंग का करेगा, उसमें आप लॉस उठाओगे। तो इस वजह से एक अच्छी रिसर्च के बाद ही अगर आप इंट्राडे में जाना चाहते हैं तब आप जाइएगा। अगर मैं बात करता हूँ नाइन्थ हाउस की, जहाँ पर बैठे हैं आपके गुरुदेव बृहस्पति। गुरुदेव बृहस्पति की ये पोजीशन आपके लिए अच्छी है, आपको भाग्य से बहुत कुछ प्राप्त होने के पूरे चांसेस हैं। तो आप मेहनत कीजिए, कार्य के ऊपर फोकस बनाइए, और बाकी काम किसका है? गुरुदेव बृहस्पति का है। अगर हम लोग बात करते हैं आपसे टेंथ हाउस की, मालिक है बुध, बैठे कहाँ पर है? थर्ड हाउस में बैठे हैं बुध सूर्य के साथ। एक ही चीज़ मैं लगातार कह रहा हूँ, जिन लोगों को अभी जॉब बिल्कुल भी नहीं लगी है, बहुत समय से वो परेशान है, तो इस महीने सत्रह December के बाद जॉब लगने के चांसेस उनके बढ़ते हैं। और एक चीज़ आपको ये ज़रूर समझनी है कि अभी हमें कोई नया परिवर्तन नहीं करना, जॉब में कोई अभी नया परिवर्तन बिल्कुल भी नहीं करना है। बात करते हैं इलेवेंथ हाउस की, जो मंगल हैं कर्क राशि में नीच के होते हैं, लेकिन यही मंगल जब आठ तारीख के बाद वक्री पोजीशन में जाएंगे तो Kanya lagna वालों के लिए थोड़ा सा जो मैं मेरा आपसे सिर्फ ये कहना चाहता हूँ, जो जिन जिन जगहों से हमें लाभ मिल रहा है, उन उन जगहों पर भी हमारा संघर्ष बढ़ता है। तो ये चीज़ आपको अभी नोट करनी है, संघर्ष से अभी पीछा नहीं छूट रहा, तो थोड़ा सा आप धैर्य बना के रखिए, तब आपको ये चीज़ प्राप्त होगी। अगर हम लोग बात करते हैं आपके खर्चे वाले भाव, मतलब बारहवें हाउस की मालिक कौन है? सूर्य। बैठे कहाँ हैं? थर्ड हाउस में। थर्ड हाउस पराक्रम का हाउस है। बारहवां हाउस, बारहवें हाउस का ग्रह जब थर्ड हाउस से अपने संबंध बनाता है तो आप ये समझ के चलिए कि व्यक्ति को केवल और केवल संघर्ष में झोंकता है। तो ये चीज़ आपको अभी पकड़नी है कि जिन जिन Kanya lagna वालों को अभी किसी भी तरीके से, मैं आपसे सिर्फ ये कह रहा हूँ कि जो ये December का महीना है, सत्रह तारीख के बाद आपको पॉजिटिविटी प्रदान करने जा रहा है। उससे पहले तक आपको केवल क्या करना है, मेहनत करनी है और खर्चे का जो सारा सीन है उसकी ज़्यादा चिंता नहीं करनी, क्योंकि बैलेंस अभी कम आएगा और खर्चे आपके एक्स्ट्रा होंगे। जिनकी अभी मैरिज नहीं हुई है तो अभी मैरिज का भी कोई चांस दिखाई नहीं दे रहा है। लेकिन अगर आप लोग आ, मतलब लव वाली कंडीशन में हैं तो जैसे ही शुक्र यहाँ पर आएगा तो देखिए अट्रैक्शन आपका बढ़ना ही बढ़ना है। मतलब तीन December के बाद आपको ये डिसाइड करना है कि मुझे शुक्र वाली एनर्जी के साथ जाना है या जो मेरे टारगेट है उसकी तरफ बढ़ना है। तो ये वीडियो आपको अक्टूबर में मिल रहा है, आप अपना December प्लान इससे कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। आप लोगों ने मेरे साथ इतना समय दिया, उस थैंक यू.